ओम श्री गणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल Vrat Katha Astrologer में स्वागत है। दोस्तों, अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो देखिए, यह जानने की जिज्ञासा अवश्य रहती है कि हमें लड़का होगा या लड़की होगी। दोस्तों, वैसे तो नाइन्थ मंथ के बाद आपको पता लग ही जाता है कि आपको लड़का होगा या लड़की, लेकिन दोस्तों एक जिज्ञासा, एक उत्सुकता बनी रहती है प्रेगनेंसी नाइन के नाइन मंथ तक कि भाई हमें क्या होने वाला है। दोस्तों, आज की वीडियो में आप खुद अपनी बॉडी को देखकर, अपनी नींद को देखकर, अपने खाने पीने को, सोने के तरीकों को देखकर आप जान सकती हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है या बेबी गर्ल को। दोस्तों, इस लक्षण से आप काफ़ी हद तक, ये कह लीजिए 90 परसेंट तक अनुमान लगा सकती हैं, क्योंकि ये हमारे बड़े बुजुर्ग भी बताते हैं और अधिकतर गर्भवती महिलाओं में भी ये लक्षण देखे गए हैं जिन्होंने बेबी बॉय को कंसीव करा है। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप स्किप बिल्कुल भी ना करें, लास्ट तक ज़रूर देखें ताकि आप इसे अच्छे से समझ सकते हैं और आपको कोई और वीडियो देखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। दोस्तों, सबसे पहले आपको अपनी बॉडी में नोटिस करना है। अगर आपका देखिए पाँचवा छठा महीना चल रहा है और इस महीने के बाद आपका जो टमी है पूरी तरह से मतलब दिखाई देने लगता है, आप मिरर में भी देख सकती हैं, नहीं तो किसी और से भी आप देखने के लिए कह सकती हैं। आपको अपनी बॉडी में नोटिस करना है कि जो आपकी टमी है, आपकी जो बॉडी है, अगर आपका पूरा शरीर मतलब जैसे फैटी हो गया है, मतलब आप मोटी हो गई हैं, आपकी पूरी बॉडी पे मतलब मांस बढ़ा हुआ है, चर्बी बढ़ी हुई है, मतलब टमी में तो है ही, टमी तो आपकी दिख ही रही है, साथ साथ में आपके हिप्स भी बढ़ रहे हैं, आपकी बॉडी में और जगह भी मतलब अगर आपको फैट दिखाई दे रहा है तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपका केवल जो पेट है वही दिखाई दे रहा है, उसी पे आपको वेट दिखाई दे रहा है, यानी आपका जो पेट है उसका वेट ज़्यादा दिखाई दे रहा है, बाकी आपकी जो बॉडी है नॉर्मल पहले जैसी ही है, जैसे प्रेगनेंसी से पहले थी वैसी ही बॉडी है, आपको केवल टमी एरिया में ही अपना वेट दिखाई दे रहा है, मतलब आपकी टमी बाहर दिखाई दे रही है, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। दूसरा लक्षण आपको नोटिस करना है दोस्तों, आपको अपनी नींद को देखना है, अपनी बॉडी को मतलब देखना है कि अगर आपको प्रेगनेंसी के शुरुआती दिनों से ही अगर आपको बहुत ज़्यादा नींद आती है, आपके बॉडी में आपको एक लेज़ीपन लगता है, आप प्रेगनेंसी से पहले मतलब ऐसी आलसी नहीं थी, लेकिन प्रेगनेंसी के बाद अगर आप में आलस बहुत आ गया है, आप काम चोरी करने लग गई हैं, मतलब आपको काम से बचने की सोचते हैं कि भाई नहीं बाद में कर लूँगी, अगर आपको एक आलसपन अपनी बॉडी में लेज़ीपन दिखाई दे रहा है तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। और आपको अगर अपनी बॉडी में एक मतलब एक्टिव फील कर रहे हैं, कोई भी काम करने के लिए आपको आलस नहीं आ रहा है, आप फट से कोई भी काम करने को तैयार हो जाती हैं, तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। दोस्तों, ये मेरी दोनों प्रेगनेंसी के टाइम पर मतलब मैंने नोटिस करा था, क्योंकि मेरी जो मतलब मेरे साथ साथ देखिए मेरी आ, मतलब देवरानी भी प्रेग्नेंट थी, तो उसको बहुत ज़्यादा आलस आता था और उसको बेटी हुई थी, और मेरी दोनों प्रेगनेंसी मतलब में मैं बहुत ज़्यादा एक्टिव फील करती थी और मुझे बेबी बॉय हुआ। तो ये लक्षण कहीं ना कहीं मैं कहती हूँ हंड्रेड परसेंट।
सही मतलब बैठता है और हमारे बड़े बुज़ुर्ग भी बताते हैं। इसके साथ ही दोस्तों आपको ये भी नोटिस करना है कि आपको अपनी प्रेगनेंसी के दौरान अगर बहुत ज़्यादा नींद आती है तो ये साइन भी देखिए लड़की होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको मतलब बहुत नींद नहीं आती है बार बार आपकी नींद डिस्टर्ब होती है बार बार आपकी नींद खुलती है, दिन में आपको मतलब आराम करना अच्छा नहीं लगता है, यानी नींद आपको नहीं आती है, जैसे आप रेस्ट करते हैं तो आपको नींद नहीं आती है तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। तीसरा लक्षण भी देखिए आपको खुद ही नोटिस करना है, आपको पूरी प्रेगनेंसी के दौरान इस लक्षण को देखना है। दोस्तों, अगर आपको दाईं करवट से सोना कंफर्टेबल लगता है, आरामदायक लगता है, यानी आपको राइट करवट सोना अगर अच्छा लगता है, आरामदायक लगता है, आप ज़्यादातर आप राइट करवट सोती हैं तो ये साइन देखिए लड़की होने का माना जाता है। वहीं पर अगर आपको देखिए बाईं करवट यानी लेफ़्ट साइड सोना ज़्यादा अच्छा लगता है, कंफर्टेबल लगता है, अधिकतर आप ज़्यादातर मतलब लेफ़्ट करवट सोती हैं तो ये साइन देखिए लड़का होने का माना जाता है। तो दोस्तों ये तीनों लक्षण आपको खुद ही अपनी बॉडी में नोटिस करना है और इन तीनों लक्षणों से आप मतलब 90 परसेंट मतलब अनुमान लगा सकते हैं कि आपने एक बेबी बॉय को कंसीव किया है या बेबी गर्ल को। दोस्तों खाने पीने की चीज़ों से देखिए ये हार्मोनल चेंजेस के कारण होता है, लेकिन जो मैंने आपको तीन लक्षण बताए हैं ये हंड्रेड परसेंट कह लीजिए मेरी, मेरे साथ तो हंड्रेड परसेंट सही बैठा था। तो आपको ये खुद ही नोटिस करना है, अगर आपकी बॉडी में ये चेंजेस आपको दिखाई दे रहे हैं तो आप मतलब नाइन्टी नाइन परसेंट तक मतलब अनुमान लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों फिर भी मैं कहूँगी कि देखिए हर किसी की बॉडी अलग है, हार्मोनल चेंजेस अलग अलग होते हैं, एटमॉस्फेयर का भी मतलब फ़र्क पड़ता है, तो ज़रूरी नहीं है कि भाई मेरे में दिखाई दिया तो आप में भी दिखाई देगा। बस ये आपकी उत्सुकता को, जिज्ञासा को दूर करने के लिए बनाई गई वीडियो है और अधिकतर जो गर्भवती महिलाएं हैं उनमें ये लक्षण देखे गए हैं। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो जानकारी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। आप सभी को ओम श्री गणेशाय।